शांसिग राजपूत के निधन के बाद अभी भी लोगों का दर्थ कम नहीं हो रहा रूपा गांगुली ने उनके पुरानी क्लिप को शेयर करते में लिखा है जिसमें वो लिखती है what beats me is why a person so full of life, so positive and fearless would at all resort to such a path, it's not adding up मतलब मुझे इसमें विश्वास ही नहीं हो रहा, यकीन ही नहीं हो रहा है दरसल एक interview के दोरान, जब सोन चिडिया का promotion चल रहा था तो वो भूमी पेटने कर एक interview के दोरान जो है उनसे उनके contemporary heroes के बारे में पूछा गया आईश्मान के बारे में, राजकुमाराओ के बारे में, विक्की कोशल के बारे में तो वो कहते हैं कि मैं जब देखता हूँ तो मुझे लगता है कि अरे इनको ऐसे film में कैसे मिल गई, ये काहनी मैंने क्यों नहीं सुने लेकिन साथ ही वो आगे बोलते हैं कि बहुत ही inspiration लेता हूँ मैं इन सब चीजों से कि आखे कैसे ये लोगों को इतना सारा मिल जाता है, हो जाता है फिर लेकिन मुझे jealousy feel नहीं होती है और उसके बाद वो आगे कहते हैं कि सबसे बड़ी बात जो है जब उससे पूछा जाता है कि आप किस से क्या-क्या सीखते हैं तो वो कहते है कि मैं विक्की कॉशल से सीखता हूँ कैसे चोटे-चोटे-चोटे इन्वैंस इस वो एड़ करता है सीम में राज्मार राओ के साथ मैंने जो है रियर्सल कितनी इंपॉर्टेंट इमान उससे सीखा और जब आयुष्मान को राना के पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि सबसे को पूरा करने के बिलकुल मदरो यह सारी चीज़े मैं आयुष्मान से सीखी हैं तो यह वो इंटेव्यू है तो इस तरह से जो है उन्होंने बाते बताई कि मैं सीखता हूं मतलब जैलेसी फील नहीं होती तो कितना पॉजिटिव जवाब दिया था उन्होंने और इसी क्लिप को अब रूपा ने टाग करते में कहा है कि जो इंसान इतना फियर्लेस इतना पॉजिटिव हो सकता है यानि कि उनके मन में कभी भी किसी सी कोई जलन नहीं थी और किसी को भी अपने कंटेंप्ररीज को वो उनकी तारीव करने में भी पीछे नहीं रहते थे ऐसे मैं ऐसा इंसान ऐसा कदम कैसे उठा सकता है मैं जब भी सोचती हूं तो मेरा दिल जो है एक दम दल से भर जाता है जोर जो से धड़कने लगता है कुछ इसता की बात जो है रूपा ने अपने सोशल मीडिया पर शेयर की है